सावन महिने में कावड यात्रा के दोरान इस बार अब राजिस्थान में आते ही डीजे बंद करना होगा 24 जुलाई को राजिसरकार द्वाराज जारी की गई गाइडलाइन के नुसार धोलपूर जीला कलेक्टर श्री निधी बीते का एक आदेश काफी चर्चाम है इसमें कावड ले जाने वाले यात्रियों के लिए गाइडलाइन जारी की गई है इसमें लिखा गया है कि देश शाम कावड यात्रा के दोरान शहर में डीजे और लाओड स्पीकर पर पाबंदी रहेगी यानि राजिस्थान की सीमा में आते ही उन्हें डीजे बंद करना होगा हलाकि कलेक्टर की ओर से इसे राज्य सरकार की नियमों का हवाला बताया गया है लेकिन इसे लेकर इस्थानी बजरंग दल के नेताओं ने विरोध भी शुरू कर दिया है आदेशों में ये भी लिखा गया है कि कावड यात्री तलवार डंडे स्थिक या फेकिसी बेसबोल आदी लेकर साथ में नहीं चल पाएंगे फुट पाथ पर ही चलें नशीले पदार्थ का सेवन ना करें इवं पानी वाले इस्थान पर शांती पूर्ण तरीके सिस्नान करें दिनान के चोबिस साथ दोजार चोबिस कुट राजी सरकार के ग्रिविवाद के जो डारेक्शन्स मिले थे हैं की दूस अंडोंस कावड यात्रा के दोड़ा कावड यात्रा के दोरान क्या करें और क्या नहीं करें उसके समझ में दिशा निर्देश से राजे सरकार के दोड़ा जारी किया गया था जैसे कि हरिद्वर से आने वाले बैदल कावड यात्री पुटपात पे चले और नहर पत्री का ही प्रयोग करें कावड यात्री अपने पहचान अधार काड इस अपने साथ में रखे अपना निर्दारित पार्किंग में ही पार्किंग करे अराज के तक्त्व से सावधान रहे वहन में बेटे कावड यात्रियों के सुची यात्रा विवरन अपने साथ रखे निर्दारित गाटों पर इस कि दूरान क्या नहीं करें ? कि यात्रा के दौरान अपने साथ के होकी बैस्वाल स्टिक तन्वा नुकिले वाले भाले लाटी डंडे आदि का need ूज़ नहीं करें यात्रा के समय मादक पदार्तों का सेवन नहीं करें, कावर्ड की उचाई साथ पीट से अधिक ना रखें, रेलगाड एवं अन्यवाणों की चतों पर यात्रा नहीं करें, फुलों से चलंग लगा कर सनान नहीं करें, कावर्ड में डीजे लॉर्ड स्वेकर आदे का प्लास्टिक से बने उत्वाजनों का परयोड नहीं करें, यात्रा के दोरन अपने मोटर साइकल का साइलेंसर उतार कर नहीं चला, राजी सरकार से जो डारेक्शन हमें 24 साथ को प्राप्त हुआ है, उसको इंप्लिमेंटेशन इसलिए करना जरूरी है, ताकि हावर्ड यात यात्रा सुगम और सुकमाय रहे और साथ ही रास्ते में कोई आहे तक्राव एटना है, जैत्राम बंदेवात्राम, आज जो की राजसरकार के निर्देशन पर जिला कलेक्टर दौलपर के दौरा एक आदेश निकाला गया है, जिसमें की कावडियों को लाटी लेकर साथ चल करते हैं, क्योंकि वो 400 किलो मीटर पैदल चल के आ रहे हैं और कोई विधर्मी अगर उनकी कावड को अपावित्र करता है, तो यह कैसे भी सहन नहीं किया जाएगा, या तो आप अपने दिले में उनकी पूर्ण सुरच्छा करें और अन्य था आपने कावडियों के चाथ द नहीं को यह आपने रहे हैं, और उनकी तो के और माई.